आज की डेट में आलू टिक्की किसे पसंद नहीं है, बच्चे हो चाहे बड़े हो, हर किसी की पसंद है आलू टिक्की। तो आज की रेसिपी लेके आ रही हूँ मैं आलू टिक्की की। दोस्तों, रेस्टोरेंट से भी मार्केट से भी क्रिस्पी और टेस्टी टिक्की कैसे हम घर पे झटपट कुछ ही मिनटों में तैयार कर सकते हैं, इस रेसिपी को देखने के लिए आप वीडियो में अंत तक बने रहें। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी शोभा रावत और आपका मेरे चैनल khushmizaaj zindagi में एक बार फिर से स्वागत है। टिक्की बनाने के लिए यहाँ पे मैंने चार से पाँच बॉयल आलू लिए हैं। अब ये ठंडे हो गए हैं तो इनको छील लेती हूँ। सारे आलू छिल के तैयार हो गए हैं। अब यहाँ पे मैंने एक ग्रेटर लिया है या कद्दूकस लिया है। अब इसे कद्दूकस कर लेते हैं। तो सारे आलूओं को बिल्कुल केयरफुली कद्दूकस करने हैं ताकि हाथ ना लगे। सारे आलू मैंने कद्दूकस करके तैयार कर लिए हैं। अब जब सारे आलू कद्दूकस करके तैयार हो चुके हैं तो इनमें डाल लेते हैं मसाले। ज़्यादा मसाले नहीं डालने हैं, बिल्कुल सिंपल मसाले रखने हैं। तो यहाँ पे मैंने दो से तीन कटी हरी मिर्च, दो से तीन कड़ी पत्ता, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई काला नमक, एक चौथाई सफ़ेद नमक, साथ ही साथ डाल लेती हूँ चार से पाँच ड्रॉप नींबू। नींबू से हमारे जो टिक्की होते हैं ना उनमें बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। अब डाल देते हैं दो चम्मच अरारोट। तो आप यहाँ पे कॉर्नफ्लोर भी डाल सकते हैं, चावल का आटा भी डाल सकते हैं और सूजी को ग्राइंड करके सूजी भी डाल सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी आपकी टिक्की बनेगी। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। मिक्स करके इसे एक डो की फॉर्म में तैयार कर लेते हैं। अब इसमें डाल लेते हैं आधा चम्मच सूजी। तो यहाँ पे मैंने सूजी को ग्राइंड नहीं करा है, आधा चम्मच डाली हूँ। सूजी डालने से हमारी टिक्की में एक क्रिस्पीनेस आ जाती है। अब चलते हैं टिक्की बनाने के प्रोसेस पे। सबसे पहले मैंने पैन चढ़ा लिया है। पैन में तेल डाल लेती हूँ। तेल इतना ही डालना है जितना हमारी टिक्की एक साइड से तेल में आए, एक साइड से उनका खुला होना चाहिए। जब तक तेल गर्म होता है तब तक हम टिक्की बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा तेल लूँगी ताकि जो हमारी टिक्की होते हैं ना वो चिपचिपे ना हो, हाथ पे ना चिपके। तो उसके लिए मैं थोड़ा सा हाथ पे तेल लगाऊंगी और टिक्की बनाना स्टार्ट करती हूँ। तो इसी तरीके से मैं टिक्की बनाऊंगी। सारी टिक्की बना के तैयार कर लेते हैं। मैंने पांच टिक्की बनाई है, आप अपने हिसाब से टिक्की कम ज़्यादा बना सकते हैं। तेल भी हो गया है गरम, तो इसमें डाल लेते हैं टिक्की। मैं यहाँ पे धीरे धीरे सारी टिक्कियाँ डालूंगी, एक बारी में सारी टिक्की आ जाएगी।
गैस को मैंने मीडियम हाई फ्लेम पे रखा है ताकि जो हमारी टिक्कियाँ हैं वो अच्छे से पक जाएं और क्रिस्पी बने। गोल्डन ब्राउन होने तक मैं एक ही साइड पकाऊंगी। अब जब ये गोल्डन ब्राउन हो जाए तभी दूसरी साइड पलटना है। अब इन्हें धीरे धीरे करके मैं दूसरी साइड पलट लेती हूँ। सारी टिक्की दूसरी साइड पलट लिया है। अब इनको दूसरी साइड से भी अच्छे से पकने देते हैं। जब ये दूसरी साइड से अच्छे से पक जाएं तो इन्हें फिर से दूसरी साइड पलट लें ताकि ये दोनों साइड से क्रिस्पी बने। टिक्की को दोनों साइड से अच्छे से पकने के बाद बहुत ही क्रिस्पी बन के तैयार हो गई है। अब इन्हें निकाल लेते हैं। गैस को ऑफ कर लिया है। अब टिक्की निकाल लेती हूँ। मैंने सारे प्लेट में निकाल लिया है। अब मैं आपको एक टिक्की चेक करके बताती हूँ कि बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनी है। तो बहुत ज़्यादा करारी टिक्की बनी है, बहुत ही अच्छी टिक्की बन के तैयार हो गई है। अब इन टिक्कियों को कर लेती हूँ सर्व। तो यहाँ पे मैंने ग्रीन चटनी, मीठी चटनी और दही लिया है। यहाँ पे मैं दो प्लेट लगा रही हूँ। तो दो दो टिक्की मैंने प्लेट में रख लिया है। अब इसके ऊपर से डाल लेती हूँ ग्रीन चटनी, साथ ही साथ डाल लेती हूँ मीठी चटनी, साथ ही साथ डाल देते हैं दही। दही के बाद डाल लेते हैं चाट मसाला। चाट मसाला के बाद डाल लेते हैं थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च। दोस्तों हमारी टिक्की सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी है। तो कैसी लगी आपको मेरी आलू tikki recipe, कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपको रेसिपी पसंद आए तो एक लाइक तो बनता है। दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर, कमेंट ज़रूर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। दोस्तों अगर आपको हरी चटनी और मीठी चटनी की रेसिपी जाननी है तो आप मेरे चैनल पे जा कर के वहाँ से पूरे डिटेल्स में रेसिपी को जान सकते हैं। मैंने वहाँ पे डिटेल्स में हरी चटनी और मीठी चटनी की रेसिपी बताई है।